कर्नाटक के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने प्रचंड जीत हासिल की और इस जीत के बाद कांग्रेस ने तमाम बड़ी-बड़ी दिक्कतों का सामना भी किया। जी हां, जैसा कि आप जानते ही हैं कि sidharamaiha और dk shivakumar के बीच किस तरह से सियासी जंग देखने को मिली। हालांकि बाद में मामला सुलझता हुआ भी देखा गया। अब देखा जाए मुख्यमंत्री पद पर sidharamaiha हैं और डिप्टी सीएम के पद पर हैं dk shivakumar, लेकिन मुलाकात का दौर अब भी देखने को मिल रहा है। दरअसल आपको बता दें, दावे ये किए जा रहे हैं कि जल्द ही आलाकमान से मुलाकात कर सकते हैं ना सिर्फ dk shivakumar बल्कि sidharamaiha भी। जानकारी के मुताबिक दोनों ही राज्य में मंत्रिमंडल विस्तार और मौजूदा मंत्रियों को विभागों के आवंटन को लेकर कांग्रेस आलाकमान से मुलाकात कर सकते हैं। दरअसल आपको बता दें कि सीएम पद के बाद अब मंत्री पद, अ, यहां पर सिरदर्द बन चुके हैं आलाकमान के लिए। कांग्रेस सूत्रों के मुताबिक सामने आया है कि पार्टी आलाकमान ने बीते पिछले हफ्ते शपथ ग्रहण समारोह से पहले दिल्ली में अहम बैठक की। आठ मंत्रियों की पहली सूची को मंजूरी दी थी। हालांकि पहले मंत्रिमंडल में अभी कई और विधायकों को शामिल किए जाने की योजना है। सूत्रों के मुताबिक यहां पर सामने आया है कि चर्चा के दौरान कुछ नामों को लेकर sidharamaiha और शिवकुमार के बीच कथित रूप से मतभेद है। sidharamaiha के लिए नए मंत्रियों को विभागों का आवंटन और एक ऐसे मंत्रिमंडल का गठन जिसमें सभी समुदायों, क्षेत्रों, गुटों और नई व पुरानी पीढ़ी के विधायकों को प्रतिनिधित्व हासिल हो, जो कि काफी चुनौतीपूर्ण माना जा रहा है। मंत्रिमंडल में तकरीबन चौंतीस, अ, लोग शामिल किए जा सकते हैं। ऐसे में देखा जाए तो Kc venugopal जो कांग्रेस महासचिव हैं, उनसे मुलाकात करने के लिए उनके आवास पहुंचे न सिर्फ मुख्यमंत्री sidharamaiha बल्कि कांग्रेस महासचिव Kc venugopal के आवास dk shivakumar भी मिलने पहुंच गए। अब दावे ये किए जा रहे हैं कि कहीं ना कहीं सोनिया गांधी से पार्टी हाईकमान से उनकी मुलाकात हो सकती है। देखते हैं कि अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi और महासचिव priyanka gandhi वाड्रा आखिरकार क्या कुछ अहम फैसले लेते हैं कैबिनेट विस्तार को लेकर। देखते हैं कि आखिरकार dk shivakumar, जिन्हें सोनिया गांधी ने मनाया डिप्टी सीएम पद के लिए, अब यहां पर सोनिया गांधी किस तरीके से मंत्रिमंडल के विस्तार में कोई अहम फैसला सुना सकती हैं या फिर नहीं, ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। आलाकमान का क्या कुछ अहम फैसला होगा आने वाले वक्त में, ये वक्त के साथ साथ आपको बताएंगे। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए next9news।